eye flu के मामले हर दिन बढ़ते जा रहे हैं। एक ऐसी बीमारी है जो एक व्यक्ति से दूसरे में फैल रही है, एक इन्फेक्टेड डिजीज है। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन या फिर वायरल इन्फेक्शन की वजह से लोगों में हो रही है। जब कोई व्यक्ति इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आता है, इनडायरेक्ट या फिर डायरेक्ट। इनडायरेक्ट का मतलब होता है अगर वो व्यक्ति किसी चीज़ को यूज़ कर रहा है, अगर आप उस चीज़ को इस्तेमाल करेंगे तो हो सकता है आपको भी इन्फेक्शन हो सकता है। डायरेक्ट कांटेक्ट आने का मतलब होता है कि उसने अपनी आँख को छुआ और फिर आपने उसके हाथ को छू लिया और फिर अपनी आंख में लगा लिया, तो इस कंडीशन में हो सकता है कि वो डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गया और आपको इन्फेक्शन हो गया। प्रॉब्लम उन लोगों को होती है जिनकी इम्यूनिटी वीक होती है, यानी कि बीमारी से लड़ने की जो क्षमता होती है उनकी कमज़ोर होती है, तो ऐसे लोगों को ये प्रॉब्लम जल्दी होने लगती है। eye flu को conjunctivitis भी कहते हैं। हमारी आंखों में कंजक्टिवा होती है जिसमें सूजन आ जाती है, आंखें लाल हो जाती हैं और आंखों से डिस्चार्ज होता है, पलकों पर भी सूजन आ जाती है। तो इसी कंडीशन को पिंक आई, conjunctivitis या फिर eye flu बोला जाता है। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, ये कांटेक्ट में आने से फैलने वाली बीमारी है। अगर आप किसी के कांटेक्ट में आएंगे इन्फेक्टेड पर्सन के, तब ये इन्फेक्शन आपको हो सकता है। अगर आप चश्मा लगा लेते हैं और सोचते हैं कि eye flu आपको नहीं होगा, आप कांटेक्ट में नहीं आएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चश्मा इन्फेक्शन को नहीं बचाता है। चश्मा लगाने के कई सारे फायदे हो सकते हैं, जैसे कि अगर आप धूप में निकल रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, तो डायरेक्ट जो सनलाइट होती है वो आपको इरिटेट नहीं करेगी और जो पोल्यूशन है, धूल उड़ रही है, उससे भी आपको आंखें बचाएंगी। अगर किसी व्यक्ति को eye flu है या फिर conjunctivitis है तो उसकी आंखों में आप देखेंगे तो आपको काफ़ी अनकंफर्टेबल फील होता है, इसीलिए लोग चश्मे का यूज़ करते हैं। अगर चश्मा लगा लेते हैं तो आप उसकी आंखों में नहीं देख सकते हैं, तो आपको अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा। तो ये भी एक रीज़न है चश्मा यूज़ करने का। चश्मा eye flu को नहीं रोकता है, ना ही ये इलाज है इसका। दोस्तों, अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो एंटीबायोटिक्स पेशेंट को दी जाती हैं, जैसे कि एंटीबायोटिक ड्रॉप दी जाए, जैसे मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आती है, अच्छा वर्क करती है। इसको दिन में तीन से चार बार तक आंखों में डाल सकते हैं और साथ में एंटीबायोटिक मेडिसिन ले सकते हैं, जैसे कि एमॉक्सिसिलिन पोटेशियम क्लैवुलनेट, जैसे कि एमॉक्सिकाइंड सीवी आती है, इसको सुबह शाम लेना चाहिए। दर्द और सूजन को कम करने के लिए जीरो डाल स्पार्ट टैबलेट सुबह शाम लेनी चाहिए और इसके साथ ही एंटी एलर्जिक मेडिसिन लेनी चाहिए, जैसे कि लिवोसिट्रिजिन शाम को ले सकते हैं। कई लोगों को ये भी डाउट रहता है कि अगर किसी व्यक्ति की आंखों में देखा जाए तो भी क्या conjunctivitis हो सकता है। दोस्तों, ये भी धारणा बिल्कुल गलत है। आप किसी की आंखों में देखते हैं जिसको इन्फेक्शन है तो आपको conjunctivitis नहीं होगा जब तक आप उसके डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएंगे। चश्मा लगाने से जो conjunctivitis है वो छुप जाता है और लोगों को दिखाई नहीं देता है, इसीलिए चश्मे का यूज किया जाता है। eye flu से बचने के लिए आपको साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली जगह पे बिल्कुल भी ना जाएं। अगर कोई व्यक्ति इन्फेक्टेड है तब उससे दूरी बनाकर रखें, उसके डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट कांटेक्ट में बिल्कुल भी ना आए, उसकी छुई चीज़ों का इस्तेमाल ना करें।
बार बार अपने हाथों को धुलना चाहिए, साफ रखना चाहिए और अपनी आंखों को बार बार नहीं छूना चाहिए। दिन में दो से तीन बार अपनी आंखों को साफ पानी से धुलें। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको कोई डाउट है, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। Online consultation available है, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को like karen, चैनल पर नए subscribe जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।